नमस्कार, मैं छत्तीसगढ़ अखबार के यूट्यूब चैनल इंडिया-आजकल के स्टूडियो से सुनील कुमार एक खबर को लेकर आपके बीच हूँ। ऐसी खबर हिंदुस्तान के बहुत सारे राज्यों से आ रही है। मैं छत्तीसगढ़ की खबर से शुरू कर रहा हूँ, लेकिन ये दिक्कत छत्तीसगढ़ की नहीं है, ये देश के तकरीबन हर राज्य में यही हाल है। इस राज्य में राज्य की सरहद पर जानवरों की तस्करी करती हुई एक गाड़ी को जब रोकने की कोशिश की गई तो पशु तस्करों ने गाड़ी पुलिस सिपाही पर चढ़ा दी, उसकी मौत हो गई। सारे पशु तस्कर गिरफ्तार कर लिए गए, गाड़ी जब्त हो गई है, लेकिन जिंदगी चली गई है। ऐसा कई जगह हो रहा है। रेत माफिया, रेत माफिया हर प्रदेश में जगह जगह रोकने वाले अफसरों को, चाहे वो माइनिंग अफसर हों, चाहे वो पुलिस के अधिकारी कर्मचारी हों, चाहे राजस्व विभाग के हों, कहीं किसी तहसीलदार को कुचलते हैं, कहीं किसी पुलिस दरोगा को कुचलते हैं। जगह जगह रेत तस्कर, रेत माफिया जगह जगह कत्ल कर रहे हैं लोगों का, गाड़ियां कुचल रहे हैं, लोगों को घसीटते हुए ले जा रहे हैं अपनी गाड़ियों में। इसी तरह की बात और कई तरह की तस्करी करने वाले लोग करते हैं जो कि नियमित रूप से जुर्म करते हैं। लेकिन खासकर ऐसे काम जिनमें सत्ता की मेहरबानी रहती है, ऐसी तस्करी, बालू की तस्करी, रेत की तस्करी जो है, रेत माफिया, अवैध खुदाई, बड़ी-बड़ी मशीनें लगाकर अवैध खुदाई, ये आसानी से नहीं हो सकता जब तक सत्ता की मेहरबानी ना हो, जब तक स्थानीय विधायक, स्थानीय अफसर ये मिले हुए ना हो, तब तक ये नहीं हो सकता। कई जगहों पर स्थानीय मीडिया को भी साथ में जोड़ लिया जाता है ताकि इसकी खबरें न छपें। अब सवाल यह उठता है कि एक संगठित जुर्म जो है, एक संगठित माफिया जो चाहे रेत का हो, चाहे पशुओं का हो, चाहे गांजा तस्करी करने वाला हो, चाहे अवैध शराब वाला हो, इनकी ताकत को कितना बढ़ने दिया जाए। इनके पैसे कमाकर नेता, अफसर, दूसरे लोग कब तक, कब तक इस अराजकता को, इस जुर्म को बढ़ावा देंगे। किसी एक प्रदेश की बात नहीं है, अधिकतर प्रदेशों का यह हाल है।
मैं अभी एक खबर पढ़ रहा था, एक देश है इक्वाडोर। ये कुछ बरस पहले तक एक बहुत अच्छा पर्यटन केंद्र था। आज हालत ये है कि पूरा का पूरा देश ड्रग लॉर्ड्स, जो कि नशे की तस्करी करने वाले लोगों के बड़े-बड़े गिरोह रहते हैं, माफिया रहते हैं, उनके कब्जे में चले गया है। वो कहीं वकील को गोली मार रहे हैं, कहीं किसी पुलिस अफसर को गोली मार रहे हैं। आपने देखा होगा अमेरिका से लगा हुआ पास का एक देश है मैक्सिको। उस मैक्सिको में ड्रग लॉर्ड्स की हालत ये है कि जज को गोली मार देते हैं, सरकारी वकील को गोली मार देते हैं, गवाहों को गोली मार देते हैं, आपस में उनका गैंग वार चलते रहता है और पुलिस को थोक में मार देते हैं। उनके गिरोह के जो सरगना है, माफिया डॉन जो हैं, उनकी गिरफ्तारी होती है तो उसको दुनिया की सबसे बड़ी कामयाबी की तरह बतलाया जाता है। जब गिरोह ताकतवर होने लगते हैं तो इतने ताकतवर हो जाते हैं, और जब गिरोह ताकतवर होने लगते हैं तो वो उन्हीं जुर्मों तक नहीं थमते। वो एक जुर्म के बाद लगा हुआ दूसरा जुर्म, आज नशे की तस्करी कर रहे हैं, कल वो चकला घर चलाने लगते हैं, वेश्यालय चलाने लगते हैं, दूसरे देशों से लड़कियों और नाबालिग लोगों को लाकर ग्राहकों के सामने परोसने लगते हैं, उनके बदन बेचने लगते हैं। जिस दिन ये होने लगता है वो अवैध जुआ घर चलाने लगते हैं, अवैध जुआ घर के साथ वो सट्टे का कारोबार चलाने लगते हैं। आपने सुना होगा अभी छत्तीसगढ़ में हिंदुस्तान का सबसे बड़ा सट्टे का कारोबार महादेव ऐप के नाम से पकड़ाया, जिसके बारे में कहा जा रहा है दुबई में बैठे हुए लोग उसको चला रहे हैं। कुछ अखबारों की खबरें कहती हैं कि दाऊद इब्राहिम को उसमें से 50 करोड़ रुपया महीना जाता है, क्योंकि खाड़ी के देशों में, दुबई में कोई भी अवैध कारोबार दाऊद इब्राहिम की प्रोटेक्शन के बिना नहीं चल सकता। आपको याद होगा कि एक वक्त मुंबई धमाकों के बाद जब दाऊद इब्राहिम को भागना पड़ा, उसके पहले तक मुंबई में अंडरवर्ल्ड में किस तरह से उसका राज्य चलता था। तो मुजरिम जो रहते हैं वो अपने एक जुर्म तक कभी सीमित नहीं रहते। मुजरिम एक जुर्म से दूसरा, दूसरे से तीसरा, तीसरे से चौथा। ये ठीक उसी तरीके से है कि कामयाब कारोबारी अगर एक कॉलोनी बना लेते हैं तो दूसरी बनाते हैं, तीसरी बनाते हैं, एक बिल्डिंग के बाद दूसरी बिल्डिंग, तीसरी बिल्डिंग। या देश के जो बड़े अखबार हैं, एक शहर से एडिशन, फिर दूसरे शहर से, फिर किसी तीसरे शहर से, ये दोनों में चलता है, अच्छे और बुरे दोनों तरह के धंधे में चलता है, जुर्म में कुछ ज़्यादा चलता है।
जुर्म में जब ताकत हासिल हो जाती है, जब अफसरों को खरीद लिया जाता है, नेताओं को पेरोल पे रख लिया जाता है, उनका महीना बांध दिया जाता है, जब मीडिया को चुप करने के लिए उनमें, आपने देखा होगा ये सट्टे के धंधे के बड़े बड़े इश्तहार इतने बड़े बड़े छपते थे, लाखों रुपए रोज का भुगतान होता था अखबारों को। जब ऐसे तमाम तबकों को, और इसके बाद ये सिलसिला बढ़ते हुए ये पुलिस, सरकारी वकील कहीं कहीं अदालत के जज तक भी पहुंच जाता है। ये केवल एक जगह की बात मैं नहीं कह रहा हूँ, पूरे दुनिया का इतिहास बतलाता है कि किस तरह से जज तक इस भ्रष्टाचार में शामिल हो जाते हैं। नहीं होते हैं तो गोली खाते हैं। मैं इसी बात को याद दिला रहा हूं कि जो लोग पुलिस को, गाड़ी को रोकते हुए देखकर पुलिस को कुचल के भाग जाते हैं, उनकी ताकत का अंदाज लगाइए। जो लोग तहसीलदार को, माइनिंग ऑफिसर को, किसी को पक कुचलते हैं अपनी गाड़ी के नीचे, मार डालते हैं किसी को। आपको ध्यान होगा एक तस्करों ने, मुझको ध्यान है पश्चिम बंगाल की बात थी, इंडियन कस्टम सर्विस के किसी ऑफिसर को सड़क पे दौड़ा कर मारा था, बहुत साल पुरानी बात है ये। तो ये समझने की ज़रूरत है कि अगर गिरोहबंदी, अगर मुजरिमों को, अगर किसी किस्म के माफिया को अगर कुचला नहीं जाता है, अगर रोका नहीं जाता है, तुरंत उन पर काबू नहीं पाया जाता है, तो मुजरिम एक के बाद दूसरे धंधे की तरफ बढ़ जाते हैं। मैंने मेरे शहर में भी देखा हुआ है और बाकी पूरा हिंदुस्तान इस बात का गवाह है कि बड़े-बड़े माफिया सरदार, बड़े-बड़े गुंडे अपनी एक साख पहले बनाते हैं, दो चार कत्ल करके, दस बीस अपहरण करके, कई जुर्म जब उनके ऊपर कायम हो जाते हैं, कुछ बार जेल जाकर आ जाते हैं, तो उसके बाद उनके नाम पर विवादास्पद ज़मीनों की खरीद बिक्री का धंधा शुरू हो जाता है, किसी प्रॉपर्टी को खाली कराने का धंधा शुरू हो जाता है, वो सुपारी उठाते हैं और लोगों से पैसा लेके उनकी ज़मीन पर बसे हुए गरीबों को या कमज़ोर लोगों को कॉलोनी को जला के भी हटा देते हैं। वहाँ पे फिर मालिक जो है ऊंची इमारत तानते हैं। तो जब आप किसी मुजरिम को आगे बढ़ने देते हैं तो ये तय जान लीजिए कि मुजरिम उस सीमा के भीतर नहीं रहते। आज जो जगह जगह रेत माफिया काबिज हो गए हैं, ये सिलसिला छत्तीसगढ़ में पिछले कई सालों से चल रहा है। हम बार बार इसको छापते रहे, बार बार इसको बोलते रहे, लेकिन करोड़ों रुपए की मशीनें हैं, करोड़ों रुपए की दानवाकार मशीनें हैं जिनसे रेत खोद खोद कर आधे मिनट के भीतर एक डंपर भर दिया जाता है। ऐसी बड़ी बड़ी मशीनें हैं। सारे अदालती आदेशों के खिलाफ जाकर, सारे सरकारी आदेशों के खिलाफ जाकर इस तरह की मशीनों से नदियों में रेत की अवैध खुदाई हो रही है, उनका कारोबार हो रहा है। और जैसा मैं सुनता हूँ कि सरहदी ज़िलों से प्रदेश के बाहर रेत जाती है। तो जब इतना बड़ा कारोबार है तो उस कारोबार में किसी को कत्ल कर देना, किसी को दबा देना, ये मुश्किल बात नहीं है। पशु तस्करी कुछ उसी तरह की, मुझको ध्यान पड़ता है मेरे एक बड़े करीबी और मेरे एक शुभचिंतक छत्तीसगढ़ के राज्यपाल थे शेखर दत्त साहब। वो यहाँ कमिश्नर थे बहुत पहले, अविभाजित मध्य प्रदेश में रायपुर संभाग के कमिश्नर थे। उस वक्त से उनके साथ मेरा उठना बैठना था। राज्यपाल रहते हुए और राजभवन में अनौपचारिक चर्चा में चाय पीते हुए कई बार इस बात को कहते थे, पशु तस्करी एक बहुत बड़ा माफिया कारोबार है, पशु तस्करी पर काबू पाना चाहिए, पशु तस्करी बार बार वो कहते थे। मुझको अभी देखने में हैरानी होती है कि मेरे ही इलाके के पास में बकरियाँ और भेड़ चुराने के लिए एक व्यक्ति पंद्रह बीस लाख रुपए की कार लेकर गया। कार का मॉडल का नाम भी छपा था, अभी मैं भूल रहा हूँ, लेकिन पंद्रह बीस लाख रुपए की कार थी। पंद्रह बीस लाख रुपए की कार लेकर जाकर उसमें भेड़ और बकरियाँ चुरा कर भर कर जा रहे हैं लोग। अभी दो चार दिन पहले ऐसी और कोई घटना हुई है, ये बकरी चुरा कर जा रहे थे और बकरी के मालिक बाप बेटे को कुचल कर मार डाला, या ऐसी कोई घटना और हुई है। जब आप किसी धंधे को, जब आप किसी जुर्म को बढ़ जाने देते हैं तो वो बेकाबू होने लगता है। जिस तरह से किसी दैत्य या दानव की कहानी है कि उसको पहले बढ़ावा दिया कुछ लोगों ने और वो फिर इतना बेकाबू हो गया कि बढ़ावा देने वाले लोगों को ही खा गया। ये जुर्म का गिरोह कुछ इसी तरह का रहता है। लोगों को शुरू में नहीं लगता है कि ये इतने बड़े मुजरिम हैं, ये इतना बड़ा जुर्म है, आसानी से आता पैसा सबको अच्छा लगता है, चाहे वो नेता हो, अफसर हो, चाहे अखबार नवीस हो, सबको अच्छा लगता है ऐसा पैसा। लेकिन जिस दिन ये हत्यारे होने लगते हैं उस दिन इनके ऊपर काबू पाना उतना मुश्किल नहीं रहता है। फिर वैसा ही होता है जैसा आज देश के कुछ राज्यों में हो रहा है कि वहाँ सत्ता पुलिस को छूट देती है कि इनको मुठभेड़ में मारा हुआ बतलाओ, उनको गोली मारो, फिर सारे मानवाधिकार धरे रह जाते हैं, सब धरे रह जाता है, पुलिस उनको गोली मारती है, फिर गैरकानूनी तरीके से हत्या ही अकेला तरीका रहता है उन पे काबू पाने का। तो मैं आज इसी बात को उठाने के लिए आया हूँ। आप कंबोडिया देखिए, मैक्सिको देखिए, इक्वाडोर देखिए, दुनिया के बहुत सारे देशों को देखिए, नशे, और हम दूर क्यों जाएं, हमारे हिंदुस्तान के मणिपुर, मणिपुर हिंदुस्तान का ही हिस्सा है, उससे लगा हुआ जो देश है म्यांमार, उस म्यांमार में नशे के सौदागर, इफरात पैसा है नशे की तस्करी में। एक, एक रात गुजारने लायक छोटा सा कोई बैग है, उतना सा अगर लेके चले जाएं आप तो उसमें कई करोड़ का नशा आ जाता है।
बड़ा आसान है ये ये मेटल डिटेक्टर से पकड़ में भी नहीं आता ये। तो नशे के ऐसे कारोबार से जो ताकत आती है वो पैसा हथियारों में इस्तेमाल होता है। हथियारों का पैसा जो है वो आतंकियों में इस्तेमाल होता है। अभी मैंने दो चार दिन पहले या तो एक एडिटोरियल लिखा था या एडिटोरियल बनाया था, जिसमें नशे के सौदागर जो हैं उन्हीं के बारे में कहा या लिखा था मैंने। उस पर मुझको दिल्ली के एक दोस्त ने लिख कर कहा कि हिंदुस्तान के पंजाब में जो नशे की तस्करी होती है और पंजाब के रास्ते घुसता है वो, पाकिस्तान से पंजाब के रास्ते घुस के पूरे हिंदुस्तान में उसका धंधा चलता है, इस तस्करी से खालिस्तान आंदोलन जुड़ा हुआ है। ऐसा दिल्ली के एक बहुत ही बहुत ही सीनियर अफसर रहे व्यक्ति ने, जानकार व्यक्ति ने मुझको उस पर टिप्पणी लिखकर भेजी कि नशे के सौदागरों का पैसा खालिस्तान आंदोलन चलाता है। खालिस्तान आंदोलन को और भी पैसा मिलता होगा, लेकिन ये पैसा भी मिलता है। अब आप सोचिए कि ये पैसा मान लीजिए मान लीजिए नशे की तस्करी का पैसा, किसी और किस्म की तस्करी का पैसा ये नक्सलियों के पास पहुंचने लगे, ये कहीं मणिपुर के उग्रवादियों के पास पहुंचने लगे, कहीं जम्मू कश्मीर में उग्रवादियों के पास पहुंचने लगे, तो क्या होगा? ये पैसा इफरात है। आज ये पैसा भारत के जो राज्य हैं, इन्हीं के स्थानीय अधिकारी, इन्हीं के स्थानीय नेता इनके तक पहुंच रहा है, वहाँ पे बंट रहा है, स्थानीय लोग उसको खा रहे हैं। लेकिन जिस दिन जिस दिन देश के खिलाफ काम करने वाले संगठनों तक ऐसा पैसा पहुंचने लगेगा, उस दिन क्या होगा? पूरे के पूरे देश बेकाबू हो जाते हैं, लोकतंत्र धरे रह जाता है। नशे के सौदागर, दूसरे हथियारों के सौदागर, ये लोग जिसको चाहे उसको मारते हैं, जिसको चाहे उसको सरकार बनाते हैं, कुछ भी करते हैं। पाकिस्तान जहाँ की आज, आज इस समय सेना वहाँ बैठकर तय कर रही है कि किन किन पार्टियों के किन किन नेताओं को मिलाकर, किन सांसदों को मिलाकर कैसी सरकार बनानी है, किन के बीच गठबंधन करवाना है, सेना तय कर रही है। उस पाकिस्तान के बारे में कहा जाता है कि वहाँ फौज के बड़े-बड़े अफसर नशे की तस्करी में लगे रहते हैं। ऐसा हिंदुस्तान के भी बहुत से लोगों के बारे में कहा जाता है। मैं कहूँगा तो कई लोगों की भावनाएं आहत हो जाएंगी। तो मैं कुल मिलाकर इस बात पर आ रहा हूँ कि जो रेत की तस्करी, रेत माफिया, पशु तस्करी, पशु माफिया, ये जो दिखने में छोटे दिखते हैं, एक बात जान लीजिए, जब जुर्म का आकार बड़ा होता है तो वो अपने कारोबार को बढ़ाने के लिए और कोशिश करते हैं। जैसे व्यापार में कहा जाता है पैसा पैसे को खींचता है, ऐसा ही जुर्म में, एक जुर्म में कामयाबी दूसरे जुर्म का रास्ता खोलता है, क्योंकि जुर्म के प्रोटेक्शन के लिए, उसकी हिफाजत के लिए जिन लोगों को खरीदना है वो खरीदे जा चुके हैं पहले जुर्म में ही, तो बाद में वो बंधा बंधाया ढांचा काम आने लगता है। तो मैं सरकार से भी कहता हूँ, हर प्रदेश की सरकार से कहता हूँ, इस किस्म के जुर्म को मत पनपने दीजिए जो कि इस तरह से संगठित है। चोर किसी घर में घुस के चोरी करते हैं, वो छोटा जुर्म है। एक चाकू लिए शराबी किसी दुकानदार को लूटता है, वो छोटा जुर्म है। ये बड़ा जुर्म है जो कि कारोबार की तरह डंके की चोट पर, बंदूक की नोक पर किया जाता है, जिसमें अफसरों को कुचलने की ताकत और हौसला हासिल हो जाता है। ऐसे माफिया के लोगों को इन पे तुरंत काबू पाना चाहिए, वरना ये कल के दिन आपके प्रदेश में, आपके देश में कई दूसरे तरह के बहुत संगीन जुर्म का कारोबार बहुत संगठित रूप से करने लगेंगे। किसी भी इलाके में किन ताकतवर लोगों को किस दाम पर खरीदना है इनको मालूम है। अभी आप देख रहे हैं ना छत्तीसगढ़ की जो कहानियां आ रही है, महादेव सट्टा चलाने वाले, महादेव ऐप नाम से ऑनलाइन सट्टा चलाने वाले लोगों ने कितने नेता, कितने अफसर, कितने लोगों को खरीदा है, ये आप देख रहे हैं। मुझको ये भी पता लगा है कि मीडिया के कई लोगों तक भी उसका पैसा पहुंचा था, अभी उनके नाम हालांकि सामने नहीं आए। तो इस बात को समझने की ज़रूरत है कि मुजरिमों को जब आप इस तरह संगठित होकर ताकतवर होने का मौका देंगे तो एक जुर्म तक सीमित नहीं रहेंगे, उनका कारोबार बढ़ते चलेगा। एक समय ऐसा आएगा जब लोकतंत्र पे वही काबिज रहेंगे, आप उनकी पसंद और नापसंद से, जैसा आज पाकिस्तान में फौज की पसंद और नापसंद से सरकार बन रही है, दुनिया की कई देशों में मुजरिम गिरोह और माफिया तय करते हैं कि सरकार किसकी बनेगी। ऐसी नौबत अपने देश प्रदेश में, अपने ज़िले में मत आने दीजिए। जुर्म के इस कारोबार में इतना पैसा है कि ये विधायकों को अगला चुनाव जीतने न दे, किसी सांसद को हारने हारना उसकी गारंटी कर ले। इतना पैसा है जुर्म के कारोबार में। सबको कोशिश करके हर किस्म के संगठित जुर्म को रोकना चाहिए, वरना ये माफिया ही राज करेगा लोकतंत्र के नाम पर, और लोग राज नहीं कर पाएंगे। फिर मैं आपके सामने आऊँगा। आज फिक्र की यही बात थी, इसलिए मैं आया हूँ। आपको अगर हमारी ये बात अच्छी लगती है तो आप हमारे इस वीडियो चैनल को, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, नोटिफिकेशन की बटन दबाइएगा, लाइक कीजिएगा, दोस्तों तक लिंक भेजिएगा, नीचे कमेंट सेक्शन में अपनी बात लिखिएगा, आपको ये मुद्दा कैसा लगा, हमारी कोशिश कैसी लगी।
और हाँ, एक छोटी सी बात, अगर आप दोपहिया चलाते हैं तो हेलमेट लगा कर रखिए, हेलमेट का बेल्ट भी नीचे लगा कर रखिए, वरना वो कोई हिफाजत नहीं होती। इसके अलावा अगर आप कार में चलते हैं, किसी और बड़ी गाड़ी में चलते हैं, सीट बेल्ट उसमें है, आजकल सभी में है, तो सीट बेल्ट लगा कर रखिए। किसी हादसे की हालत में यही दो चीज़ें आपकी जान बचा सकती हैं। ये पुलिस की हिफाजत के लिए नहीं है, ये दोनों चीज़ें ये आपकी हिफाजत के लिए है। फिर मिलेंगे।